Kejriwal और आम आदमी पार्टी के कई नेता इस वक्त भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे हैं। आम आदमी पार्टी के दो बड़े नेता Satendra Jain और Manish Sisodia सलाखों के पीछे जा चुके हैं। वहीं दूसरे कई नेता जांच एजेंसियों के रडार पर हैं। कथित शराब घोटाले में अब Kejriwal से भी CBI ने पूछताछ की है, मतलब Kejriwal तक भी जांच की आंच पहुंच चुकी है। ऐसे में अन्ना आंदोलन के बाद आम आदमी पार्टी जो भ्रष्टाचार मुक्त राजनीति का दावा करके राजनीति में एंट्री मारी थी, वो सिर्फ चुनावी जुमले ही थे। आम आदमी पार्टी का उदय इस देश की राजनीति से साल 2012 में हुआ था। Kejriwal इस प्रण के साथ राजनीति में आए थे कि जनता को भ्रष्टाचार मुक्त वैकल्पिक राजनीति देंगे, लेकिन कई बार राजनीति में उद्देश्य पीछे और महत्वाकांक्षाएं आगे निकल जाती हैं। जो आम आदमी पार्टी राजनीति को भ्रष्टाचार से मुक्त करने आई थी, लेकिन राजनीति करते करते आम आदमी पार्टी के ही कई नेता भ्रष्टाचार के केस में जेल के सलाखों के पीछे पहुंच गए। आम आदमी पार्टी ने सबसे कम समय में राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करा, लेकिन जश्न मनाने के बजाय आम आदमी पार्टी कानूनी पचड़े में फंसती चली गई और वो तीन मुसीबत जिसने Kejriwal और आम आदमी पार्टी के रंग में भंग डाल दिया। कौन सी हैं ये तीन मुसीबतें, चलिए जानते हैं इस रिपोर्ट में। Kejriwal को नई मुसीबत गुजरात से मिली। अहमदाबाद की एक अदालत ने Kejriwal और उनके करीबी सहयोगी Sanjay Singh को आपराधिक मानहानि के मामले में समन जारी कर दिया है। दोनों को 23 मई को पेश होने को कहा गया है। गुजरात यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार पीयूष पटेल ने दोनों नेताओं के खिलाफ 12 अप्रैल को शिकायत दर्ज की थी। Arvind Kejriwal को सबसे बड़ी मुसीबत का सामना दिल्ली में ही करना होगा। शराब घोटाले में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने उन्हें समन जारी किया। CBI और ED ने उन्हें इस केस में आरोपी नहीं बनाया है, लेकिन ED की चार्जशीट में Kejriwal के नाम का जिक्र किया गया है। इसमें कहा गया है कि उन्होंने शराब कारोबारी और एक अहम आरोपी समीर महेंद्रू से फेस टाइम पर बात की थी और आम आदमी पार्टी नेता विजय नायर को अपना आदमी बताते हुए भरोसा करने के लिए कहा था। Arvind Kejriwal को 2022 विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान के एक केस के मामले में गोवा पुलिस ने तलब किया है। सार्वजनिक संपत्तियों पर अवैध रूप से पोस्टर चिपकाने से संबंधित एक मामले में उन्हें बुलाया गया है। गोवा पुलिस ने Kejriwal को नोटिस जारी किया था और उनसे 27 अप्रैल को पेश होने के लिए कहा था। कुल मिलाकर देखें तो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलने की खुशी मनाने के बजाय पार्टी कानूनी पचड़ों में फंस गई है। Kejriwal और उनकी पार्टी के नेताओं को समझना होगा कि उन्हें सकारात्मक राजनीति करनी चाहिए, तभी उनकी और उनकी पार्टी के लिए ये बेहतर होगा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।